आज के वीडियो में आपको विरात कोली, अनुषका शर्मा और उनकी क्यूट से बेटी वामेका के बारे में बताएंगे जैसा कि आप सब चानते हैं कि अनुषका शर्मा और विरात कोली जहां एक पारफुल कपल है, वहीं वो एक क्यूट से बेभी गल के पैरेंस भी हैं विराद कोली ने रीसिंटली अपने एक इंटेवियू में अनुशका शर्मा के बारे में बहुत कुछ कहा विराद कोली ने पहली बार खुलकर अपनी बेटी वामिका के बारे में बात की और उनका कहना था कि लास्ट टू एर्स उन दोनों की लाइफ के बहुत मुश्किल एर्स थे जहां वो अपने स्पोर्ट्स को लेकर काफी ज़दा ब्रेकडाउन हुए वे थे वो ठीक से खेल नहीं पा रहे थे, उनकी फॉर्म वापस नहीं आ रही थी वहीं पर वो एक न्यु पैर्ट भी बने थे और वो सब उनकी लाइफ में एक साथ हो रहा था उनका कहना है कि वो एक ऐसा समय था जिसमें अनुषका शर्माने उन सबकी मदद की उनका कहना था कि अनुषका शर्मा लाइफ को एक बहूद अलग एंगल से देखती हैं और वो जिस तरह से live को देखती हैं उस तरह से मैंने उन से देखना सीखा और फिर मैंने उनको जब देखा तो फिर मुझे ये लगा मेरी problems बहुत छूटी है और मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ इस से पहले भी विरात कोली अपनी सारी सक्सेस का क्रेडिट हमेशा अनुश्का शर्मा को देते हैं और अब उन्होंने अपने inspiration भी अनुश्का शर्मा को कहा और साथ में उन्होंने बताया किस तरह से अनुश्का शर्मा अपनी बेटी वामिका के लिए बहुत सारे sacrifices देती है और कुछ सेक्रिफाइस तो हम सब भी जानते है कि अनुशका शर्मा ने वामिका के आने के आने के बाद फिल्म सिटी बल्कु छोड़ दी थी वो फिल्म्स नहीं कर रही थी और अब उन्होंने एक फिल्म की है इसके लावा हमने उन्हें कहीं भी नी देखा और उन्होंने अपना सारा के सारा टाइम अपनी बेवी गर्ल के साथ को सारा हमने ये भी देखा अनुशका शर्मा और विराट कुली जब भी कहीं विकेशन्स पर गए अपनी बेटी को जरूर साथ लेकर गए उन्होंने कभी अपनी बेटी को पीछे नहीं छोड़ा वो दोनों कभी अकेले कहीं पर नहीं गए इस तरह की और भी बहुत सारी बाते विराट कुली ने अनुशका शर्मा के बारे में बताई है और उन्होंने कहा है कि कुछ चीजे अन्बिलीविबिली लाइफ चेंजिंग थी और ट्रास्फॉर्मिंग प्रोसेस था और जिस तरह से अनुशका शर्मा ने स्ट्रॉंग रहकर इस सब प्रोसेस को स्मूध बनाया है मैं उस प्रोसेस का 5% भी पार्ट नहीं हूँ वो जिस प्रोसेस से गुजरी है और जिस तरह से उन्होंने उनकी बेटी की परवरिश की है उनकी बेटी के साथ वक्त बिताया है समय बिताया है उनकी बेटी को जहां आज वो खड़ी है वो सब अनुशका के कारण है और हमें विराठ गुलि की यही बात बहुत अच्छी लगती है कि वो जहां credit होता है जिसका credit होता है उसको जरूर देते हैं और वो अपनी वाइफ अनुशका शर्मा को हमेशा credit देना नहीं भूलते हैं आपको अनुशका शर्मा वामिका विराज की क्यूट से family कैसी लगती है आप अनुशका शर्मा को दुबारा फिल्म्स में देखना चाहते हैं हमें comment में बताना नहीं भूलिएगा